बिस्मिल्य रह्मान रहीम, असलाम अलेकुम, आज मैं आपके साथ डिसकस करूँगी ब्लोटेड स्टमक के बारे में, यानि जो पेट फूल जाता है, अगर आपको ब्लोटिंग का प्रॉब्लम रहता है, यानि आपका पेट फूला हुआ महसूस होता है, आपको लगता है कि आपके पेट के अंदर गैस एक्वूलेट हुई है, अब्लोटिंग के ब्लोटिंग की वज़ा से बहुत से डाइजेस्टिव डिसॉर्डर हो सकते हैं, इलर्चीज का कॉस बन सकता है, जिन लोगों को ब्लोटिंग का प्रॉब्लम होता है, उनके अंदर फ ब्लोटिंग के बहुत से रीजन हो सकते हैं, कोई डाइजेस्टिव डिसॉर्डर हो सकता है, अगर आप बहुत जादा नमक खाते हैं, तो उसकी वज़ा से ब्लोटिंग हो सकती है, क्योंकि वाटर रिटेंशन करता है, जिसकी वज़ा से आप अपना पेट फूला वा अपन समक के अंदर, या कॉंस्टिपेशन एक बहुत बड़ी वज़ा है, क्योंकि स्टूल अगर आपकी बॉड़ी से पास आउट नहीं होगा, वह इंटेस्टाइन में ही रहेगा, तो आप डिसकंफर्ट फील करेंगे, फ्लूइड रिटेंशन जिसे केडेमा भी कहा जाता है, इसकी वज़ा से ब्लोटिंग हो सकती है, दी हाइडरेशन एक बहुत बड़ी कॉस है, क्योंकि आप अगर सॉल्टी फूड लेते हैं, साथ में पानी कम पीते हैं, तो आपकी बॉड़ी के अंदर वाटर रिटेंशन होती है, जिसकी वज़ा से ब्लोटिंग हो जाती है, ब् कर आपको ब्लोटिंग होंगो, साथ मेदा पाइट अगर से ब्लोटिंग के वाटर से पक् kana चैपे और लुड़ा, की अज़एडा कर देशन होते हैं, जिसकी वज़ा से seconds, आपको ब्लोटिंग हो सेस्त्रेसं को ब्लोटिंग हो सकती है, स्ट्रेस भी वज़ा बनती है क्यों Consti-Pation की वज़ा से Bloating होती है, इसलिए जादा से जादा fiber लें अपनी डाइट में, जादा से जादा पानी भीएं खाने को अच्छी तरह चबाएं, जितना आप खाने को चबाएंगे उतना जादा Bloating के chances कम होंगे, smoking को avoid करें, exercise और physical activity आपको ब्लोटिंग से बचा सकती है डेली एक सर्विंग देही की जरूर ले ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीए कार्बोनेटी ड्रिंक्स को एवाइट करें ज़्यादा से ज़्यादा फूड्स और वेजिटेबल्स खाएं अगर कोई फूड खाने के बाद आपको ऐसा लगता है कि आप ज़्यादा अनकमफर्टिबल फील करते हैं आप अपने बॉड़ी को ब्लोटिड फील करते हैं तो उस फूड को एवाइड करें इसके इलावा कुछ ऐसी रेसिपीज हैं जिने आप खाने के बाद यूज कर सकते हैं जिस जो आपकी ब्लोटिंग को खतम करेंगी उसमें सबसे पहले है जिंजर टी आप जिंजर को ले सकते हैं ब्लोटिंग को खतम करने के लिए उसके लिए दो से तीन स्लाइसेज ले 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 अदरक के और उसको उबलते हुए पानी में डाल दें दो से तीन मिनट तक इस पानी को उबलने दे और जब यह नीम गरम रह चाए तो इसको पी लें यह आपने अपने खाने के तकरीबन आदे घंटे के बाद पीनी है जिंजर टी आप फैनल सीड यनि के सौंफ भी खा सकते हैं थोड़े से सौंफ लेके आप खाने के बाद चबा लें तो उससे भी ब्लोटिंग का प्रॉबलम हतम हो जाएगा आप पुदीने की चाए पी सकते हैं उसके लिए कुछ पुदीने के पत्थे ले लें और उसको उबलते हुए पानी में डाल दें दो से तीन मिनट तक इसको उबलने दें और उसके बाद फ्लेम आफ कर दें जब यह नीम गरम रह जाये तो इसको आप पी लें पुदीने की चाय भी आप अपने खाने के तक्रीबन 30 मिनट के बाद लें आप ग्रीन टी ले सकते हैं एक टी बैग ले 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 और उसको बॉइलिंग वाटर में डालके 15-20 सेकेंड तक उसको उसमें रहने दे और उसके बाद उस टी बैग को निकाल दे और ये भी आप खाने के तक्रीबन 30 मिनट बाद ले सकते हैं इन रेसिपीज को फॉलो करके आप ब्लोटिंग को हतम कर सकते हैं आपके बॉड़ी के अंदर गैस अकुमूलेशन नहीं होगी वाटर डिटेंशन नहीं होगी जिसकी वज़ा से आप स्लिम नजर आएंगे आपका वेट जो ब्लोटिंग की वज़ा से जादा दिखाई देता है वह कभी जादा नहीं होगा और आप healthy feel करेंगे light feel करेंगे जो abdominal discomfort आप फिल कर रहे थे वह फिल नहीं करेंगे तो इन रेसिपीज को follow करें अगर ये वीडियो आपको इंफोर्मेटिव लगी हो तो इसको जादा से जादा शेयर करें and thank you for watching this video